सदैव से Dharmpuri में Mahashivratri काफी धूमधाम से मनाई जाती है। इस साल भी मंदिरों में भक्तों का तांता लग रहा है। खासकर श्री बिल्वामृतेश्वर महादेव मंदिर में भक्तों का मेला लगता हुआ दिखाई दिया। श्री बिल्वामृतेश्वर महादेव मंदिर में धूमधाम से Mahashivratri का पर्व मनाया गया। यहां आयोजित मेले में लगभग 1 लाख श्रद्धालु पहुंचे। सूर्योदय के पूर्व से ही लोगों का आवागमन शुरू हो गया, जो शाम तक चलता रहा। लोगों ने नर्मदा स्नान कर भगवान भोलेनाथ के दर्शन व पूजन किया, जिसके पश्चात लोगों ने मेले का आनंद उठाया और खरीदारी की। नर्मदा का जल स्तर बढ़ा हुआ होने से श्रद्धालु नावों के माध्यम से टापू पर स्थित मंदिर में पहुंचे। आम श्रद्धालुओं के साथ कलेक्टर और एसपी भी मंदिर पहुंचे। प्रशासन की ओर से भक्तों की बड़ी भीड़ को संभालने की पूरी व्यवस्था की गई।
नहीं, अभी पहली बात तो आयोजन चल रहा है और कल हम और एसपी साहब आए थे सभी व्यवस्थाओं को देखने के लिए और आज फिर से आए हैं कि उन व्यवस्थाओं के अनुसार यहाँ कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है और जो भी यहाँ पे श्रद्धालु आ रहे हैं उनको किसी प्रकार की कोई असुविधा तो नहीं हो रही है। और हम लोगों ने भी देख के पाया कि अभी ये पीक टाइम चल रहा है और सुचारू रूप से लोगों का आना जाना लगा हुआ है। जैसे मैंने कल बताया था, मेरा पुनः सभी श्रद्धालुओं से आग्रह रहेगा कि जो व्यवस्था बनाई गई उसका पालन करें, बोट में किसी प्रकार की ओवरलोडिंग ना करें। अभी व्यवस्था बहुत अच्छी चल रही है और इसी प्रकार आएँ और दर्शन लें। और Mahashivratri का आज पर्व है, स्वयंभू भोलेनाथ यहाँ बेट के इस स्थान पर विराजमान है। सभी से आग्रह है कि आएँ, उनका दर्शन करें और सभी को आज के दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। बाबा भोलेनाथ की कृपा Dharmpuri पर, पूरे ज़िले पर, राज्य पर और देश पर बनी रहे, यही मन की इच्छा है।
देखिए, इस बार क्योंकि बैक वाटर ज़्यादा था तो इस बार पुल बनाने की जगह बोट से मूवमेंट किया जा रहा है। उसमें हमारी होमगार्ड की टीम, साथ में जिला बल, प्रशासन की पूरी टीम लगी है और इसमें हमारी जो टीम्स हैं वो गोताखोरों के साथ और पूरी प्रिकॉशंस के साथ रेडी है और ये इंश्योर किया जाएगा कि किसी प्रकार का कोई इशू क्रिएट नहीं हो। और आज Mahashivratri है और मेरी तरफ से सभी को शुभकामनाएं और मैं आशा करता हूं कि आज का दिन सभी के लिए मंगलमय रहे।
मंदिर परिसर में महिलाओं और बालिकाओं ने बिलास बत्ती जलाकर भोलेनाथ की आराधना की। मन्नतधारी श्रद्धालुओं के द्वारा तुलादान कर मन्नत पूर्ण की गई। प्रशासन के द्वारा भोलेनाथ के लाइव दर्शन के लिए विभिन्न स्थानों पर LED screen के साथ यूट्यूब के माध्यम से भी दर्शन की व्यवस्था की गई।
Mahashivratri का पर्व इस बार धार्मिक हर्षोल्लास के साथ मनाया गया और नर्मदा का जल स्तर अधिक होने के बावजूद भी लगभग 1 लाख के आसपास श्रद्धालु यहाँ पर पहुँचे और दर्शन का लाभ लिया। और प्रशासन की पुख्ता सुरक्षा व्यवस्था और नावों की व्यवस्था के कारण अधिकांश लोग बेट में जा कर के भगवान स्वयंभू श्री बिल्वामृतेश्वर महादेव के दर्शन लाभ ले सके।
प्रशासन की व्यवस्था कैसी क्या रही इसमें?
बहुत अच्छी रही व्यवस्था और कहीं ना कहीं प्रशासन इसके लिए धन्यवाद का पात्र है। उन्होंने बहुत अच्छी व्यवस्था की जिसके कारण श्रद्धालु सुगमता के साथ में भगवान के दर्शन कर सके।
क्या कुछ महत्व है बिल्वामृतेश्वर महादेव का?
भगवान बिल्वामृतेश्वर स्वयंभू हैं और जिस तरह से ज्योतिर्लिंगों का महत्व है, उसी तरह का महत्व भगवान श्री बिल्वामृतेश्वर महादेव के दर्शन का भी महत्व है।
आज भोलेनाथ जी के दर्शन करे Dharmpuri में हमने, बहुत अच्छा लगा।
कैसा लगा दर्शन करके? कितने सालों से आ रहे हैं आप यहाँ पर?
हम बहुत सालों से आ रहे हैं, 20 साल हो गए हमको आते आते
आपकी मन्नत वगैरह क्या थी?
हैं।
क्या मन्नत थी आपकी, क्या पूरी हुई?
सब मन्नत हमारी जो भी मन्नत थी वो सब पूरी हो गई।
शुक्रवार को शाही सवारी के साथ प्रारंभ हुआ 3 दिवसीय शिव महोत्सव आज रात्रि को भजन के साथ संपन्न होगा, जिसमें प्रसिद्ध भजन गायक किशन भगत भजनों की प्रस्तुति देंगे। Dharmpuri से mradubhashi pradesh के लिए गोलू पटेल की रिपोर्ट। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। mradubhashi pradesh से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।